हम वहाँ मौजुद हैं और अभी हम दिखा रहे हैं एसी बोगी है यह गाड़ी आनंद बिहार से चलती है और कमाख्या तक जाती है इस गाड़ी का इतना बड़ा एक्सिडेंट हुआ ट्रेक से नीचे उतर गई सिर्फ ट्रेक से नहीं नीचे उतरी गाड़ी तो ट्रेक से नीचे उतर गई लेकिन ट्रेक भी उसके साथ नीचे आ गया तो सिधा सिधा भी दिखा रहे एसी बोगी का क्या कंडिशन है और बार बार हमारे दर्सक हैं सवाल कर रहे है कि कितने लोगों का मौत हुआ है यहाँ पे काफी मातरा में प्रसासन है अपनी सारी टीम ले करके यहाँ पे बचाओ का जो कार है उसको किया जा रहा है अभी तक कन्फरम नहीं हुआ है कि कितने लोगों का मौत हुआ है और कितने लोग घायल है क्योंकि बचाओ कार जो है लगतार चल रहा है अब हम अंदर जाते हैं A.C. बोगी की तरफ और अंदर का स्थिती दिखाते हैं कि क्या है जाने लैक तो नहीं है लेकिन कोशिश करते हैं अंदर जाने का कि क्या स्थिती है मैं अपने कैमेरा में से चाहूंगा कि जना इधर आते हैं आईए और अंदर का इस्थिती देखा जाए आप सबी देख रहे हैं कि कितना मसकत करने के बाद हम इस गाड़ी के अंदर आये हैं और किस तरीके से कि इस तरीके से बच बच करके जाने का हम परयास कर रहे हैं लगतार और इसमें जाने के बाद पता चलता है कि हम ही इस गाड़ी से नीचे चले जाएंगा है मैं कैमरा में से दिखाऊंगा इस्थिती को दिखाते रहें कि क्या स्थिती है आप सभी देख रहे हैं कशलने के बाद लग रहा है कि गाड़ी हिल रही है अंदर चली जाएगी और कितनी मुसक्कत के बाद अभी हम आये हैं एसी बोगी में और एसी बोगी का क्या हाल है यह सभी आप देख रहे हैं हम अंदर तक नहीं जाने पा रहे हैं बहुत सारे मीडिया के लोग यहां आये और तो यह देखिए एसी बोगी का क्या इस्थिती है लगतार आप लोग देख रहे हैं अमराग क्रीम्स भोजपूरी को और क्या बताए जाए कि कितने लोगों का मौत हुआ है और कितने लोग घायल है बहुत सारे लोगों को यहां से लिकाल करके हॉस्पीटल में ले करके गए हैं हमारे प्रसाशन की जो तीमे हैं ले करके गई है